हे गाइस, दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका poultry Kishaan के यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों अभी जो आप फार्म देख रहे हैं, ये फार्म बिल्कुल मानक के अनुसार बना हुआ है। मानक ये कि poultry farm का जो मानक होता है उसके अनुसार बना हुआ है। अगर आपने ऐसा फार्म बना लिया तो आपको कभी भी नुकसान होने के चांस नहीं होंगे, क्योंकि एक तो इसकी दिशा जो है वो पूरब पश्चिम है और जो इसकी यहाँ से यहाँ तक फ्रंट है वो पूरा पूरा 25 फीट है। अब देखिए इसमें मुझे ये फार्म का वीडियो मैंने पहले ही बनाया था, लेकिन कुछ लोगों की रिक्वायरमेंट थी कि आप एक बार फिर से इस फार्म पे जाकर हमें पूरी डिटेल सहित इस फार्म के बारे में बताएं। देखिए ये तीन फार्म है, ठीक है, एक उधर है, ठीक है, एक इधर है और एक इधर है। तीनों एक ही मानक के अनुसार बने हुए हैं। देखिए जो बीच की हाइट है वो है चौदह फीट, ठीक है, चौदह फीट है, और ये जो है इसकी चौड़ाई वो है पच्चीस फीट, और पच्चीस फीट फार्म बहुत अच्छे होते हैं और जो हाइट है वो काफ़ी ठीक है, चौदह फीट है, कभी हीट स्टॉक होने के चांसेस नहीं होते। अब हीट स्टॉक जो होता है वो बताता हूँ, वो गर्मी होती है, ऊपर से जो गर्मी बरसती है, जो हमारी शेड है इसके ऊपर अगर कुछ नहीं भी डालते और डालते भी हैं तो भी नीचे हीट आती है। अगर फार्म छोटा होगा, ऊंचाई कम होगी तो सीधा फार्म में, में नीचे मुर्गे पे आएगी और मुर्गे को हीट स्टॉक होने के चांस हैं। यहाँ से जो साइड की ऊंचाई है मैं आपको एक साइड इधर से दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से कोने से और ये वाली ऊंचाई, ठीक है, ये छः फीट है और नीचे तक वो आठ साढ़े आठ फीट तक आसपास पहुंच जाती है। लेकिन आप जो यहाँ की ऊंचाई है ये कम से कम आप आठ फीट लेना, ठीक है। आप नीचे ये ग्राउंड फ्लोर से लिया है इन्होंने, लेकिन अगर आप ऊपर से लोगे आठ फीट तो काफ़ी बढ़िया फार्म आपका हो जाएगा। जो इसकी लेंथ है वो पूरी हंड्रेड फीट है, ठीक है, हंड्रेड फीट है। और ये जो स्क्वायर फीट बन जाता है पच्चीस सौ स्क्वायर फीट बन जाता है, ठीक है। फार्म में जो जो नींव है मैं आपको बता देता हूँ, जो लद्दे रखे गए हैं वो करीब रखे गए हैं एक दो तीन चार, चार लद्दे ऊपर हैं, नीचे आप अपने हिसाब से तीन लद्दे नीचे और कर सकते हैं, यानी सात लद्दे पे पूरा फार्म आ जाएगा। अब चलिए मैं आपको इसके अंदर की सिचुएशन दिखाता हूँ। एक गेट फार्म का यहाँ पर है, ठीक है, एक गेट फार्म का यहाँ है, जिससे कि हमारा छोटी मोटी एंट्री हो जाती है। मैं आपको दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर एक गेट लगा सकते हैं, ठीक है, छोटा सा गेट है जिससे हमारा जैसे लेबर आने जाने का रास्ता बनता है। एक गेट जो है आपका ये वाला बना हुआ है, ये देखिए ये बड़ा गेट बना हुआ है, जहाँ से टैंक रखा है, यहाँ से लेते हुए, ठीक है, यहाँ से लेते हुए और यहाँ से लेते हुए ठीक है, ये आपका एक गेट हो जाएगा जिसमें क्या है, ट्रैक्टर ट्राली आपके आराम से अंदर आ जाएगी। अब ट्रैक्टर ट्राली आने का भी बढ़िया हिसाब इसलिए बता रहा हूँ मैं, क्योंकि जो फार्म की जो बीट होती है, जब मुर्गा निकल जाता है, ठीक है, जो खाद होता है, अगर आप ये बड़ा गेट नहीं लगाओगे तो गाड़ी अंदर नहीं आ पाएगी, मतलब ट्रैक्टर ट्राली अंदर नहीं आ पाएगी। अब क्या है, फिर आपको लेबर लगानी पड़ेगी, लेबर वहाँ से भर के लाएगी, वो बाहर डालेगी, तो इसमें आपकी कॉस्ट ज़्यादा चली जाएगी। तो जो मानक है उसी के अनुसार मैं आपको चीज़ बता रहा हूँ जो बिल्कुल सही चीज़ होती है, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने क्या काम करा है, यहाँ पर इन्होंने एक पाइप दिया है, ठीक है, जो नीचे सपोर्ट की पाइप है, ऊपर सेंटर में एक पाइप दिया है और ऊपर एक पाइप दिया है, तीन पाइप यहाँ पर हो गए। और ये जो है ये फार्म को इसलिए बनाया जाता है, सपोर्ट दी जाती है, बस एक ही एक ही इसमें खाने में दी जाती है, जिससे कहीं फार्म आंधी तूफान में ना ढहे। अगर इसको लगा दे लगा दिया जाए तो भी अच्छा है और ना भी लगाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि फार्म काफ़ी मजबूत है, फार्म में कहीं से कहीं तक भी दिक्कत नहीं है। अब मैं आपको छोटी छोटी चीज़ जानकारी बता रहा हूँ। इधर इन्होंने अपना जो लाइट का इलेक्ट्रिक सिस्टम है वहाँ पे कर रखा, पूरे फार्म की लाइट इस एमसीबी से ऑन ऑफ हो जाएगी, ठीक है। और ये जो सपोर्ट देख रहे हैं आप, ये एक्स्ट्रा सपोर्ट दी गई है, आप देख सकते हैं इस पर जो ये एंगल बना दी है, इससे क्या होगा, इसका इसका मजबूती है ना वो कई गुना बढ़ जाएगी, क्योंकि अब अब लोड क्या है कि इस इस पे बेयर हो जाएगा। वैसे अगर मेरे फार्म में आप देखते हो तो मेरे फार्म में ये ये वाला एंगल नहीं है, लेकिन ये एंगल आप कई तरह से काम ले सकते हो। जैसे आपको स्विच लगाना हो, जैसे इन्होंने फुरकान भाई ने लगा रखा है, यहाँ पे स्विच लगाना हो, यहाँ पे बल्ब लगाना हो, कुछ किसी भी तरह से आप इसका काम ले सकते हैं एंगल का, ठीक है। ये एंगल हो गई। अब बीच में देखिए आप इसके ऊपर जो पाइप लाइन पाइप है जो टीन रोकते हैं वो कितने हैं मैं बताता हूँ, ठीक है। इस बीच साइड के तो ये आ गए, बीच में एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी छः पाइप तो बीच में और आठ, ठीक है। तो पूरे पूरे आठ पाइप आपके फार्म में डलेंगे, ठीक है। अब मैं आपको पूरा फार्म विजिट करा रहा हूँ, हर एक छोटी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। मानक के अनुसार जो फार्म बनते हैं, ये सौ फीट लंबा फार्म है, ठीक है। आ, जो इनका डब्बे हैं वो हर तीन फुट पे डब्बा दिया गया है, तीन फुट पे ये दिया गया है, फिर तीन फुट बाद ये दिया गया है, फिर तीन फुट बाद फिर फीडर दिया गया है, फिर तीन फुट बाद ड्रिंकर दिया गया है। तो इस तरह से ये पूरा मानक दिया गया है। उधर से टंकी फिटिंग होके, ठीक है, जो पूरा सिस्टम टंकी का वहाँ से जो टैंक है वहाँ से टंकी फिटिंग होके सीधा यहाँ पर आ गई है। यहाँ इससे क्या होगा कि इससे जो टैंक का पानी है, एक्स्ट्रा पानी है, वो यहाँ से निकल जाएगा। अगर इसमें पानी होगा तो निकल जाएगा, तो नहीं है इस टाइम पूरी पाइपलाइन में पानी नहीं है। तो जब टैंक को साफ़ करना होगा तो हमें कोई दिक्कत का सामना नहीं करना होगा। तो ये देख सकते हैं आप। तो बहुत सारी चीज़ें poultry farm में नोटिस करते हैं हम। और ये देखिए पूरा फार्म बहुत सही तरीके से बना हुआ है। स्पेशल मैंने इसके लिए जो फार्म बनाने वाली वीडियो है आपको बताई गई है।
जो इसमें तख्ता है, एक दस फुट का है, ठीक है, एक छः फुट का है। तो दस छः का इसमें तख्ता लगा हुआ है, जो टीन का शेड लगा हुआ है, दस और छः का, ठीक है, दस और छः का ये लगा हुआ है। तो आप अपने हिसाब से लगा लीजिए, दस छः का तख्ता है, तीन फुट का चौड़ाई होती है, तीन तीन सवा तीन फुट चौड़ाई होती है। तो तीन फुट के हिसाब से आप माने तो आपके फार्म में कितने तक ले जाएँगे, आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। उतनी लाइन बढ़ा दीजिए। वैसे ये चार तख्ते हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है, चार तख्ते हैं, दस छः का जोड़ा लगा हुआ है, दस छः का एक है, दस छः का इधर है, ठीक है, इस तरह से ये जोड़े बने हुए हैं। तो देखिए आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेशन वीडियो है, क्योंकि फार्म बनाने वाले को काफ़ी नॉलेज नहीं होती और वो अनवांटेड चीज़ें लगा लेता है। बीच में कोई भी सपोर्ट नहीं दिया गया है और बीच में सपोर्ट देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये चैनल पे एंगल बनी हुई है, ठीक है, ये कैंची बन गई है। अब कैंची से क्या है कि फार्म में कहीं से कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आ, कहने वाले आपसे कहते रहेंगे कि यार इसमें कुछ लगाना चाहिए बीच में, बीच में कोई सपोर्ट नहीं है, इससे ये होगा कि ट्रैक्टर ट्राली सीधी अंदर जा, चली जाएगी, आपको कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप, काफ़ी देखिए बढ़िया फार्म बना हुआ है, जो बढ़िया है उसी के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। गेट को थोड़ा नीचा कर दिया गया है, यहाँ से यहाँ से गेट को नीचा कर दिया गया है, जिससे क्या होगा कि जो भी ट्रैक्टर ट्राली है या जो भी आप वाहन लेके आएंगे उसको चढ़ाने में कोई दिक्कत ना आए। बाकी सब जगह से ऊपर है। छोटी छोटी चीज़ें मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, अगर कुछ और चीज़ें रह जाएँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पर दोनों कुंधे लगा दिए गए हैं, जैसे गेट को बंद करने के लिए और खोलने के लिए ऊपर नीचे दो लगा दिए गए हैं। ये जो गेट खुलता है ये बाहर की तरफ को खुलता है, ठीक है, अंदर की तरफ को आप इसको नहीं खोलना क्योंकि अंदर टैंक आ गया है। और दूसरी बात यह है कि फिर यहाँ तक पाइपलाइन रहती है, तो यहाँ पर मतलब अगर हम यहाँ से पानी वानी की फिटिंग तक अगर ये पहुँच जाता है तो फिर ये दिक्कत आ जाएगी। इसको बाहर को ही आपको खुलवाना है और सारे गेट आप फार्म के बाहर की तरफ खोलें, अंदर की तरफ कोई भी गेट ना खोले, इससे दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो ये देखिए दोस्तों पूरा है। और तो जो दो फार्म की डिस्टेंस है ये करीब करीब बीस फुट है, आप देख सकते हैं पूरा फार्म में व्यवस्थित बना हुआ है। बस अभी क्या है कि अभी फार्म को थोड़ा सा चलाने में, मैनेजमेंट में थोड़ा सा दिक्कत पड़ रही है। और दिक्कत क्या है कि प्राइवेट फार्मिंग करते हैं, प्राइवेट फार्मिंग के में थोड़ा सा गुणा भाग ज़्यादा होती है, तो समय के साथ साथ वो चीज़ आ जाती है। तो अभी मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। देखिए अगर आप सपोज करें आप आप अगर फार्म के बीच में पेड़ लगा देते हैं तो उसकी छां आपके दोनों फार्म में आ जाएगी। मैं अगर आप बीच में इसमें पेड़ लगा दें तो ये काफ़ी मतलब काफ़ी कूल हो जाता है। और साइंस कहती है कि जहाँ पर अगर पेड़ लगा हो तो वहाँ कम से कम दो डिग्री टेम्परेचर नीचे होता है अदर जगह से। अगर आपके पेड़ लगा हो तो दो डिग्री टेम्परेचर ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। तो अभी फुरकान भाई का चिक्स आया हुआ है, मैं उसको एक बार आपको दिखा देता हूँ।
देखिए बाईस सौ चिक्स है प्राइवेट फार्मिंग कर रहे हैं और मैंने उनको थोड़ा सा मैनेजमेंट बताया है। अभी जो कुछ कमियाँ हैं वो निकाल दी जाएंगी। अभी मैं इनके फार्म पे आया था तो मैंने इसमें भूसी उसी डलवाई, इनसे क्या कि इसमें भूसी डालो थोड़ा सा और इसको गुड़ाई करती रहना। और इसमें दाना पानी का हिसाब थोड़ा ठीक है। और दरअसल क्या है कि इस फार्म में नीचे से जो ये सिलाबी आ रही है, अब सिलाबी का कारण है इस साइड में एक तालाब, ठीक है, उस तालाब की सिलाबी यहाँ पर आ रही है जिससे कि बच्चे में नीचे से गीला हो रहा है। अभी इसका भी थोड़ा कुछ सोचेंगे जो इनका लेकर आएंगे। देखिए मैं फार्म पे जाता हूँ तो सोचता हूँ कि यार जो फार्मर है वो अच्छे से ग्रो करे और जो फार्मिंग है वो बढ़िया से उनको प्रॉफिट हो, क्योंकि पोल्ट्री फार्मर बहुत ही मेहनत करता है और उसको प्रॉफिट नहीं मिले तो काफ़ी नुकसान हो जाता है। तो जब भी मैं फार्म पे जाता हूँ तो कुछ ना कुछ बता के जाता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये फार्म भी बिल्कुल उसी मानक के अनुसार बना हुआ है जो साइड वाला था। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो <laughs> चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना। वीडियो को लाइक करोगे तो ये वीडियो प्रत्येक फार्मर के पास जाएगा, जो न्यू फार्मर है जो फार्म बनाना चाहते हैं उनके पास जाएगा, तो उनके लिए काफ़ी नॉलेज वाला वीडियो बन जाएगा। तो दोस्तों अगर, अगर ये चैनल को आप पसंद करते हो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।